तो हाई एवरीवन दिस समीर वेलकम टू टू इस इंजिनीरिंग कांसलिंग सिरीज आज का दिन आप सभी स्टुडेंट्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाले आज क्या प्राउन वन के अलॉट्मेंट डिक्लेयर होने वाले मुझे बता है बहुत सारे स्टुडेंट तो रात के 12 बज़े आया ता टाइमिंग दिया था साथ आठ बज़े तक डिक्लेयर हो जाएंगे लेकिन रात के 12 बज़े मैंने अपना एलॉट्मेंट चेक किया तो सुबह के 6 बज़े आया था यहां पे यह जैसे आपका टाइम जाता जाएगा वैसे वैसे आपकी जो नर सबसे पहले मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कर दूगा जैसी भी इलोट्मेंट हो जाएंगे आप सभी सुडेंट को डिकलेयर हो जाये आप सब यह दो बजी करके में और आप सब से चेकए गाउट कर सकते हो लिंक यहुए रहा सब कुछ मैं प्रोवाइड कर दूगए बस आपको चैनल को सस्क्राइब करके रखना है, कभी भी आपका अलॉट्मेंट आए चाहिए, रात के 10 बजे आए, 11 बजे आए, एक बजे आए, दो बजे आए, कभी भी आए, आप सभी students के लिए में वीडियो प्रोवाइड कर दूँगा, तो आप make sure करो कि आपने चैनल को स के रहा, मिल जाएगी, ठीक है, चैनल को सस्क्राइब करके रख देना, आपको सारी अपडेट्स मिल जाएगी, जैसे ही अपडेट के ऊपर वीडियो मिल जाएगा, देखो ऐसा आपको जो है अलॉट्मेंट लेटर आपको मिलता है, कि आपर वन के लिए जब आप वहाँ प पता देता हो, थोड़ा सा इंपोर्टेंट है, फ्लीस थोड़ा वीडियो को एंड तक देखो, क्योंकि आपका जो एलॉट्मेंट के बाद का प्रोसेस में सब कुछ इस वीडियो में ही एक्स्प्लेंड करने ओलो, और काफी अच्छे से एक्स्प्लेंड कर दूँगा, बे बेनिफिड टेकन, ठीक है, यहाँ पे इसने जो है, TFWS के थृछ इसको एडमिशन मिला है, तो यहाँ पे जो कैटेग्री फोर एडमिशन है, उसके कैटेगरी की सीट आपको असारी डिटेल से यहाँ पे दी रहती है, कि आपको कौन सी सीट अलॉट हुई है, माइनौरी घी की हुई है या फिर कोई category की हुई है वो सब देन उसके बाद ही आपका पिफरंस नंबर आपने जो option फॉर्म वरा है उसमें से कितना पिफरंस नंबर पर आपको यह college अलोट था वो यहाँ पर दिया रहेगा एंड यहाँ पर मेरिट नंबर आपका रहेगा ठीक है ऐसी आपकी सारी डिटेल्स रहेगी ओके अभी मां फॉर एंग्जांपल देखो इसका बताता हूँ अब यहाँ पर Category for admission देखो OBC है अब यहाँ पर OBC होने के बाद देखो सीट टाइब अलोटेट तो यह बहुत इंपोर्टेंट है सीट टाइब अलोटेट अगर आप देखोगे तो यहाँ पर देखो सीट टाइब अलोटेट में G OBC लिका हूँ है स्टेट लेवल जनरल OBC ठीक है यहाँ के देखो Category for admission जो था OBC था और इसको भी वही इसको भी VIT में क्या मिला है कंपूटर इंजिनेरिंग क्याटेग्री बेनिफिट टेकन क्याटेग्री यानि कि OBC के थ्रू यहाँ पर इसको admission मिला है यहाँ पर मेरिट नंबर दिया है और यह Capron 2 का allotment है और फिफरंस नंबर एक चीज में आपको बता देता हूँ ठीक है यह उला इंपोर्टेंट है यह देखो और यहाँ पर आपका जो बेनिफिट टेकन है वह EWC आने वाला है आपका ठीक है पिफरंस नंबर यहाँ पर दिया रहेगा कौन सा पिफरंस नंबर आपका college allot हुआ है and category for admission देख लो यहाँ पर open है ठीक है तो अगर आपने applied for EWS yes किया है तो आपको benefit taken EWS ही मिलने वाला है तो आपका कुछ जो है PDF ऐसा देखने को मिलेगा institute allotted, course allotted, choice code allotted, benefit taken, seat type allotted, preference नंबर क्या पराउंड कौन सा था वह merit नंबर है MSTCDA परसंटाइल अभी इसके ब देखेंगे बड़ यह important PDF देख लो ठीक है यहाँ पर अभी आपको जब आपको na seed acceptance की fees पे करनी है अगर आप cap round 2 के लिए भी जा रहे हो और cap round 2 में अगर betterment चाहिए तो seed acceptance की fees आपको pay करनी होती है अभी यहाँ पर देखो मैं यह final allotment दिखा रहा हूं ठीक है यह final allotment है यहाँ पर आपको ना पूरे तीनों cap round के ना यहाँ पर आपको details रहती है अभी यहाँ पर ध्यान से देखो provisional allotment details cap round 1 का जो allotment होता है उसको provisional allotment details बोलते then उसके बाद देखो provisional allotment details for the cap round 2 then provisional allotment details for the cap round 3 तो यह student जो थी वो cap round 3 तक participate किये cap round 1 में उसको TFWS मिला IT का VIT college ठीक है preference number 7 यहाँ पर दिया गया है then cap round 2 में इसने apply किया तो allotted कोई भी college allot नहीं हुआ not allotted नहीं choice को रिंदा cap round 2 अगर आपको कुछ allotment होता है तो suppose यहाँ पर आपको allotment की details आ जाएगी institute allotted course allotted benefit taken or seat type allotted तो cap round 2 के लिए भी same ऐसा कुछ आपको आएगा लेकिन अगर आपक नहीं मिलता है तो not allotted आएगा और same for the cap round 3 also ठीक है ऐसे आपका जो है final allotment लेटर आपको रहेगा then उसके बाद देखो final allotment में status में आपको यहाँ पर freeze करना पड़ता है यहाँ पर status में देखो यहाँ पर freeze करना पड़ता है and seat acceptance जो है यहाँ पर confirm करना पड़ता है तो यहाँ this point is clear to everyone बहुत सारे important videos में लेकर आ रहा हूँ आप सभी students के लिए even cap round 2 के लिए कैसे form बरना है जिनको अच्छा college allot नहीं हुआ है वो सारी चीज़ें हम लोग discuss करने आप बस चैनल को subscribe करके रहो को सारे important videos आपको चैनल पर देखने को मिलेंगे जो भी students को cap round 1 में allotment मिलेगा उनको यह दो options मिलने वाले है ठीक है यह दो option एक self-freeze का option रहेगा एक betterment का option रहेगा जो भी students को admission लेना है वो simply जो है self-freeze करेंगे 1000 रुपय करेंगे और जाके admission ले लेंगे अगर जिसको cap round 2 के लिए जाना है और suggestion सब students को यही suggestion होता है कि आप betterment के लिए जाओ क्यूंकि आप यह suggested है कि आप betterment के लिए ही जाना सारे students 1000 रुपय कर देना seat acceptance fees पे करना और cap round 2 के लिए cap round 2, cap round 3 के लिए participate करो इवन अगर आपको desire college allot हुआ है तबी भी desire college में भी अगर branch upgradation होता है तो उसके लिए try करो ठीक है then उसके बाद जो students को cap round 1 में college allot नहीं हुआ उनका क्या होगा आप directly cap round 2 के लिए eligible होगे ठीक है आपको कोई seat acceptance की fees पे करनी की ज़रूद नहीं है cap round 2 में जैसे आप cap round 1 का form fill करते हो 300 choice filling वैसे के वैसे आप 300 choice filling कर सकते हो cap round 2 में I hope this point is clear अब जो भी students self risk करने वाला है यानि कि जो students admission लेने जाने वाला है तो उसके लिए क्या procedure है आपने जितन payment अब देखो बहुत सारे colleges में क्या होता है payment mode जो है डीडी में accept होता है अब जो भी students admission लेने जा रहे हो आपके coordinator का आपको number मिलता है उनको call करके आपको exact amount पूछना है और जाके आपको डीडी बनवा के लेनी है और जाके college में admission लेना है इसका process जो है देखो मैं आपको process बता college में cash accept नहीं होता है ठीक है मैंने यहापे cash लिखा कुछ-कुछ colleges में होता है बट maximum colleges में नहीं होता है और जो top colleges है वहाँ पर सीपोसीब डीडी का ही payment वहाँ पे mode available होता है तो online कई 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 colleges में चलता है ठीक है यह तीनों mode है लेकिन सबसे preferable है कि यह डीडी जो है वो सब में चलता है ठीक है तो डीडी बना के लेनी है जो भी students को admission लेना है जो students को betterment के लिए जाना है एक यह भी doubt आ रहा था कि भाईया हम लोग cap round 2 में form change कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं yes obviously आप सारा जो है जितने preferences आपने भरेते वो सब कुछ आप change कर सकते हो आप जो है edit कर सकते हो change कर सकते हो add कर सकते हो सारे के सारी preferences आप cap round 2 में add कर सकते हो suppose आपको जो है अभी वी आईटी में computer engineering मिल गया तो आप PICT में अभी वहाँ पे क्या होगा कि वी आईटी का computer engineering के ऊपर के जितने preferences है आपको वो cap round 2 में fill करने तो जब आप cap round 2 का form submit करोगे ना तो automatically जो आपको allotted आया ह वो वैसे के वैसे आने वाला है ठीक है क्या round 2 में आप 299 colleges select कर सकते हो 300 choice filling का यहाँ पे rule है लेकिन आप 299 299 क्यों कि आपको एक college already allotted हो चुका है तो आपका 300 जो 300 आपका जो choice filling होगा that is allotted college ठीक है after allotment आपको 16 अगस्त से लेकिन 18 अगस्त तक जो है आपको seat acceptance का process complete करना है seat acceptance प्रोसेस में आता है betterment और self-freeze जो भी students को admission लेना हो self-freeze करेंगे जो students को betterment के लिए जाना है वो betterment करेंगे ठीक है यह सारी चीज़े की clear हो गई और एक important चीज़ यहाँ पर ध्यान से देखो बहुत सारे students क्या करते कि cap round 2 के form filling से पहले आपको ना vacancy seat matrix आपको मिल जाएगा क कि कोन से college में कितनी seat vacant है तो बहुत सारे students क्या करते कि मेरी category की seat उस college में डिवाइपाटिल में FC category की या फिर OBC category की seat vacant है या नहीं है वो देखते है अगर नहीं है वहाँ पे 0 लिख क्या आ रहा है तो डिवाइपाटिल को apply करेंगे ही नहीं यह गलती मत करना बिल्कुल भी जाएंगे और PICT, VIT, PCCOE ऐसे betterment colleges के लिए try करेंगे और in case उनका betterment हो गया वहाँ automatically seat vacant हो जाती है और नीचे के जो colleges में जिनको allotment मिला वहाँ पर उनको allotment betterment हो जाता है तो यह process होता है तो यह vacancy seat metrics को आप कभी भी follow मत करना and always go further betterment always आप क्या प्राउंट 3 तक जाओगे त तो definitely आपको बहुत अच्छा college allot मिलने वाला है okay then अब timing की बाँ बात करूं तो timing देखो आप यहाँ पे जो expected timing है आपका allotment का that is 5 p.m. to 7 p.m. 8 बजे तक तो आपका allotment आ जाना चीए देखो एक चीज में अभी भी आपको बता रहो जबी भी आपका allotment आया 4 बजे आने द मैं आप सभी students के लिए video upload कर दूंगा जैसे भी आपका allotment declare हो जाएगा अब बस चैनल को subscribe करके रखो सारी updates आपको time to time यह channel के त्रू जो है मिलती रहेगी अगर कुछ भी doubts है तो आप नीचे comment section में push सकते हो मैंने पूरा process बता दिया allotment के बात का process क्या होता है कैसे betterment के लि आप से best wishes and all the very best आप अच्छे से check कीजिए और comment section में मुझे बताईए कि आपको कुण सा college allot हुआ है कि आप रौन में चलो thank you so much मिलते हैं फिन नेक्स वीडियो में